मानन्य प्रदानमंत्री जी नमस्कार मेरा नाम पुन्यो सुन्या है मैं कक्षा ग्यारवी की चात्र हूँ मेरे विद्यालाई का नाम विवेकानंद केंड्र विद्यालाई निर्जुली दिस्ट्रिक पापूंपारे स्टीट अर्नाचर प्रदेश है मानन्या प्रदान मंत्री जी कुछ सब्जेक्स और कुछ चैप्टर से जिनको लेकर मैं सहज नहीं हूँ उनसे पीछा चुराने में लगी रहती हूँ मैं चाहे कितनी भी कोशिश क्यों ना करूँ मैं उन्हें पर नहीं पाती हूँ सायर ये इसलिए होता है क्योंकि मुझे उनसे दड़ लगता है सर इस तीती को केसे दूर किया जा सकता है धन्यवाद सर चलिये आंद्र से हम मलेशिया मलेशिया से बारुनाचल पहुँच गए और मुझे बताया गया कि इसी प्रकार का कोई और एक सवाल भी है मानिने प्रधान मंत्री जी नमस्कार मेरा नाम विनीता गर्ग है और मैं SRDAV पब्लिक स्कूल में 25 वर्ष से कारे रत हूँ मेरा प्रशन है कुछ सब्जिक्स ऐसे हैं जिसमें कई स्टूडिन्स को डर का सामना करना पड़ता है इस वज़र से मैं इन से बच्चते हैं इसके बारे में इतिहास या गड़ित जैसे विश्यों के शिक्षक अच्छी तरह से समझ सकते हैं टीचर के तौर पर इस स्टिथी को और बहतर बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं यह कुछ अलग प्रकार का ही विशे मेरे सामने आया मैं कोशिश करूंगा कि स्टूडेंट्स के मन को छू सकूँ और टीचर्स की बात पर गौर के साथ कुछ समाधान बता सकते हैं आप दोनों ने किसी खास सबजेक्ट या चेप्टर से डर की बात नहीं है आप लोग अकेले नहीं हैं जिनको इस थिती का सामना करना पड़ता हो हकीकत तो यह है कि दुनिया में एग भी इंसान ऐसा नहीं मिलेगा जिसके उपर ये बात लागू नहीं होती हूँ माल लिजे आपके पास बहुती बढ़िया पांचे शर्ट है लेकिन आपने देखा होगा एक या दो शर्ट आपको इतने पसंद आते होंगे बार बार पहनते हैं इसका मटल लगे बाकी सब बेकार हैं फिटिंग ठीक नहीं है ऐसा नहीं है उन दो इतने अच्छे लगते हैं कि आप उसको बार बार पहनते हैं कई बार तो माबाब भी इन चीजों के लिए के गुसा करते हैं कि कितनी बार इसको पहनोगे अभी दो दिन पहले तो पहना था पसंद नापसंद मनुष्य का स्वभाव है और कभी कभी पसंद के साथ लगाओ भी हो जाता है और इसमें डर की दुविधा की क्या बात है कि हमने डरना चाहिए कि दरसल होता क्या है जब आपको कुछ चीजें ज्यादा अच्छी लगने लगती है तो उनके साथ आप बहुत कमफर्ट हो जाते हैं जिन चीजों के साथ आप सहज नहीं होते उनके तनाव में आपकी असीप प्रतिश्यश्ट्ट एनरजी है आप उसी में लगा देते हैं और इसलिए टूडेंट से मैं यही कहूंगा कि आपको अपनी एनर्जी को इक्वली डिस्टिबूट कर रा चाहिए सभी विश्वों में बराबर बराबर आपके पास पढ़ाई के लिए दो गंटे हैं तो उन गंटों में हर सब्जेक को समान भाव से पढ़िए अपने समय को इक्वल डिस्टिबूट करिए शाथियों आपने देखा होगा टीचर्स माता पिता हमें सिखाते हैं कि जो सरल है वो पहले करें आथ क्टीन है को लेकर मैं समयता हूं कि यह सला आवशक नहीं है और उप्योग भी नहीं है मैं जरा इन चीज को अलग नजेरिय से देखता हूं मैं कहता हूं जब कि पढ़ाई की बात हो तो कठीन जो है उसको पहले लिजा आपका माइंड फ्रेश हैं आप खुद फ्रेश हैं उसको एटेंड करने का प्रयास की जब कठीन को एटेंड करेंगे तो सरल तो और भी आसान हो जाएगा मैं अपना अनुफा बताता हूं जब मैं मुख्य मंत्री था प्रदान मंत्री बना तो मुझे भी बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है बहुत कुछ सीखना पड़ता है बहुत हो सीखना पड़ता है चीजों को कठी चीजों से शुरू करना पसंद करता हूं, मुश्किल से मुश्किल चीजे मेरे अप्सवर मेरे सामने लेकर करे आते हूं, एक उनको मौलुम है, कि वह मेरा बिलकुल मेरा जो समझ लेता हूं निनने करने की दिशा में आगे बढ़ता हूं मैंने अपना एक नियम बनाया है और जो सरल चीजे हैं दिन भर की थकान के बाद रात देर हो जाती है तो चलो भाई अब उनको मैं ज्यादा दिमाग खपाने के जरूत नहीं हूं कि गल्ती होने का कारण नहीं है तो उन्ची जोगों मैं देर रात तक ठीच लेता हूं लेकिन सुबह जब उड़ता हूं तो फिर कठीन से ही मुकाबला करने के लिए निकल पड़ता हूं दोस्तों एक और बात हमें अपने आप से सिखनी चाहिए आप देखिए जो लोग जीवन में बहुत सफल हैं वो हर पारंगत नहीं होते हैं लेकिन किसी एक विशाय पर किसी एक सब्जेट पर उनकी पकड़ जवर्दस्त होती है अब जैसे लता दीदी है लता मंगेशकर जी की पूरे दुनिया में नाम है हिंदुस्तान के हर जुबां पे नाम है लेकिन अगर कोई जाल करके उनको कहे काई हमारे क्लास में आईए और जोगरों भी पढ़ाईए हो सकता है उन्हों भी पढ़ा पाए पढ़ा भी पाए मैंने किया अंता हूं को हुआ हुआ है एक विशय पर जिस प्रकारत अपना जीवन खपा दिया है आज वो हरेक के लिए प्रेणा का कारण बन गई है और इसलिए आपको बले कुछ सब्जेक्ट मुश्किल लगते हो यह कोई आपके जीवन में कोई कमी नहीं है आप बस यह ध्यान रखिए कि इस मुश्किल लगने वाले सब्जेक्ट की पढ़ाई से खुद को दूर मत कीजिए उसे भागिए मर्द वही टीचर्स के लिए मेरी सला यह है वो विध्यार्थियों से उनको टाइम मेनेजमेंट के सबंद में उसके तौंतरी के सबंद में सिलिबस के भार जा करके भी कभी उनसे बाते करें उनसे चर्चा करें उनको गाइड करें विर्धियार्थियों को टोकने के बजाएं, उन्हें गाइड करें, टोकना, रोकना उसका प्रभाव मन पे और ज्यादा नेगेटिव फैलता है, प्रोथसाहित करने से वो कॉंसेंट्रेटर ताकत के रुप में कन्वर्ट हो जाता है, कुछ बातें क्लास में सार्वजनिक तोर पर जरूर कहें, ताकि सब का प्रबोधन होगा, लेकिन बहुत सी बात ऐसी होती हैं, जब किसी एक बच्चे को बुला करके, चलते चलते, थोड़ा सर पे हाथ रख करके, बहुत ही प्यार से कहें, बहुत काम आएगा, एक काम करिएगा, आपके जीवन में, ऐसी कौन सी बाते थी, जो कभी आपको बहुत कठीन लगती थी, और आज आप उसको बड़ी सहस्ता से कर पा रहे हैं, ऐसे कुछ कामों की लिस्ट बनाईएगा, जैसे साइकिल चलाना कभी आपको कठिन लगा होगा, लेकिन अब वही काम आप बहुत सहस्ता से करते लेते होंगे, कभी तैरने की बात आई होगी, बहुत डर लगा होगा, उतरने से भी डर लगा होगा, लेकिन आप अच्छे तरा आज तैरना सिख गए होंगे, जो कठिन था, उसको आपने कनवर कर दिया, आपके जीवन में सेंकड़ों चीजी होगी, अगर आप ये याद करके, जरा किसी कागज पर लिख लेंगे, तो कभी आपको किसी को भी मुझसे भी कठिन वाला सवाल पूछना ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि कभी कोई चीज तो आपकार के दिया